जेडीपी अदयाल निर्वाचन क्षेत्र से भाजपा के सुवर्णा शिवशंकर मुंगटे को 3180 मतों से जीत हासिल हुई है और राष्ट्रवादी कांग्रेस की नासिका राजेश वंजारी को 2621 से हार का सामना करना पड़ा।
पीपलगांव जिला कांग्रेस की पूजा देवेंद्र हजारे तीन हजार सात सौ अट्ठावन मतों से निर्वाचन क्षेत्र से चुनी गई और उन्होंने भाजपा की शुभांगी सुरेंद्र एतुलवार को दो हजार चार सौ तिहत्तर मतों से हराया। कोंदा जिला डब्ल्यू कांग्रेस के गंगाधर मुकुंजी जीप काटे इन्हें तीन हजार पाँच सौ इकतालीस मतों से निर्वाचन क्षेत्र से जीत हासिल हुई, जबकि प्रतिद्वंदी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के चेतक राजेश डोंगरे तीन हजार चार सौ अट्ठावन मतों से और शिवसेना के आशीष पुंडलिक मेट तीन हजार तीन सौ तिरालीस मतों से हार गए हैं। ब्रह्मी जिला जो जिले में सबका ध्यान अपनी ओर खींच रहा है। डब्ल्यू कांग्रेस जिला अध्यक्ष मोहन विठलराव पंचभाई 3610 मतों से निर्वाचन क्षेत्र से चुने गए, जबकि सेना के प्रशांत हरिदास भूटे तीन हजार एक सौ चौसठ मतों से हार गए हैं। असगांव जिला परिषद निर्वाचन क्षेत्र से कांग्रेस की संगीता प्रशांत बोरकर 3180 मतों से जीत दर्ज की, जबकि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की रश्मि रूपक डोंगरे 3046 मतों से हार गई है। भुयार जिला निर्वाचन क्षेत्र से कांग्रेस की संगीता भगवान नवघरे दो हजार नौ सौ इक्यासी और सेना की प्रिया बालकृष्ण फुलबंदे दो हजार आठ सौ पचासी मतों से हार का सामना करना पड़ा है। सावर जिले में शिवसेना की राजश्री मुनेश्वर तिघारे तीन हजार अट्ठाईस मतों से विजयी हुई, जबकि कांग्रेस की रत्नमाला शंकर तेलमासरे दो हजार नौ सौ चालीस मतों से हार गई। पावनी पंचायत समिति में कांग्रेस छह, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी तीन, सेना तीन, भाजपा एक, बसपा एक। वहीं पवनी के अदयाल विधानसभा क्षेत्र से राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की स्मिता प्रशांत गिरी दो हजार चार सौ पैंसठ, जबकि उनकी प्रतिद्वंदी भाजपा की शोभा ललित कुमार शहरे नौ सौ सैतालीस मतों से हार गई है। पीपलगांव निर्वाचन क्षेत्र से भाजपा के प्रमोद मारुति मेहंदी एक हजार नौ सौ सत्तानवे और कांग्रेस के शरद विठलराव तिघारे एक हजार आठ सौ आठ मतों से हार गए। कांग्रेस की कल्याणी सूर्यभान टमले एक हजार आठ सौ पिचासी और भाजपा की रूपा एकनाथ शिंदे एक हजार चार सौ अट्ठावन टिरीपास निर्वाचन क्षेत्र से हार गई। एनसीपी के नावगंतुक विलास कुर्जेकर एक हजार सात सौ तीस कोंधापास निर्वाचन क्षेत्र से जीत गए हैं, जबकि सेना के शिवशंकर गणपत फांडी एक हजार इकहत्तर मतों से हार गए हैं। तो कोडरूल पीएस से बसपा के स्वर्ण नरेंद्र रामटेक एक हजार तीन सौ अस्सी से विजयी हुए हैं, जबकि सेना के कोमल छगन सावरबांधे एक हजार बावन मतों से हार गई है। BCN news के लिए पौने से राजेश एल सट्टीवार की रिपोर्ट।